महाशिवरात्रि पूरे देश में भगवान शिव के भक्तों के लिए एक विशेष अवसर है। इस दिन उपवास करने का अत्यधिक धार्मिक महत्व होता है। इस व्रत को करने से भगवान शिव की कृपा प्राप्त होती है, जिसके फलस्वरूप व्यक्ति मोक्ष प्राप्त कर सकता है और सभी प्रकार के पापों से भी मुक्ति पा सकता है। हालांकि भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए व्रत के सभी नियमों का सही ढंग से पालन करना महत्वपूर्ण है, जैसे कि क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, पूजा पूर्व अनुष्ठान, पूजा विधियां और व्रत कैसे रखना चाहिए, इसके बारे में विशिष्ट ज्ञान होना आवश्यक है। आज के वीडियो में हम इन सभी पहलुओं पर जानकारी प्रदान करेंगे जो आपको महाशिवरात्रि के दौरान सर्वोत्तम परिणाम प्राप्त करने में मदद करेगी। महाशिवरात्रि का शुभ मुहूर्त। महाशिवरात्रि की चतुर्दशी की शुरुआत आठ मार्च को रात नौ बजकर सत्तावन मिनट पर होगा और तिथि का समापन शाम छह बजकर सत्रह मिनट पर होगा। उदया तिथि के अनुसार महाशिवरात्रि आठ मार्च को ही मनाई जाएगी। महाशिवरात्रि की पूजा विशेष रूप से निशिता काल में की जाती है। निशिता काल आठ मार्च को रात बारह बजकर पांच मिनट से लेकर नौ मार्च को रात बारह बजकर छप्पन मिनट तक रहेगा। महाशिवरात्रि पर क्या खाएं और क्या नहीं। महाशिवरात्रि के दिन उपवास करने से शरीर और मन शुद्ध होता है, चेतना बढ़ती है और व्यक्ति अत्यधिक समर्पण के साथ भगवान की पूजा करने के लिए तैयार होता है। कुछ भक्त पूर्ण निर्जला उपवास का पालन करते हैं, जबकि अन्य व्रत विधान के अनुसार साबूदाना, सत्तू, कद्दू, आलू, मखाना, अरबी, केला, दही आदि का सेवन करते हैं। हालांकि गेहूं, चावल, नमक, कुछ सब्जियां, दालें और इसी तरह के अन्य खाद्य पदार्थों से बचना महत्वपूर्ण है। मांसाहारी भोजन, प्याज और लहसुन हर किसी के लिए वर्जित माना जाता है, भले ही वे महाशिवरात्रि का उपवास नहीं कर रहे हैं। भगवान शिव को क्या अर्पित करें? सफलता, समृद्धि, शांति और खुशी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए भगवान शिव को बेलपत्र, धतूरा फल, कच्चा चावल, दूध, दही, घी, चंदन का लेप और जल अर्पित किया जाता है। इसके अतिरिक्त दूध से बनी मिठाइयां जैसे बर्फी, पेड़ा और खीर भी भगवान शिव को चढ़ाई जाती हैं। महाशिवरात्रि उपवास के कुछ नियम। भक्तों को महाशिवरात्रि से एक दिन पहले त्रयोदशी के दिन केवल एक बार भोजन करना चाहिए, ताकि शरीर और मन शिव पूजा के लिए तैयार हो सकें। महाशिवरात्रि के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और साफ वस्त्र पहनें। शिव पूजा के सभी नियमों का पालन करते हुए पूरे दिन के उपवास का संकल्प लें। शिव पूजा करने से पहले शिवलिंग को जल, दूध, केसर, शहद और गंगा जल से स्नान कराएं। दीपक और अगरबत्ती जलाएं। शिवरात्रि की रात का विशेष महत्व होता है, इसलिए शिव पूजा से पहले भक्तों को दोबारा स्नान करना चाहिए।
शिव पूजा पूर्ण करने के बाद अगले दिन स्नान करने के बाद ही अपना उपवास तोड़ना चाहिए। महाशिवरात्रि उपवास के निषेध। शिवलिंग पर नारियल पानी ना चढ़ाएं, लेकिन पूजा में पूरा नारियल चढ़ाया जा सकता है। यह सलाह दी जाती है कि भगवान शिव को चढ़ाई गई किसी भी चीज का सेवन ना करें, क्योंकि इससे अशुभ होता है। केवड़ा और चंपा जैसे फूलों का चढ़ावा ना करें, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इन फूलों को भगवान शिव ने श्राप दिया है। इस पूजा के दौरान भक्तों को कभी भी कुमकुम का तिलक नहीं लगाना चाहिए और चंदन का ही प्रयोग करना चाहिए। व्रत रखते समय चाय और कॉफी का अधिक सेवन ना करें, क्योंकि इससे शरीर में पानी की कमी हो सकती है। हम उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपके लिए उपयोगी साबित होगी। चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ युक्त रहें। धन्यवाद और महाशिवरात्रि की शुभकामनाएं।